रॉबर्ट डाउनी जूनियर का एज एन डॉक्टर डूम का कैरेक्टर अब एमसीयू को एक नए सुपर विलेन के साथ एमसीयू फेज 5 6 को नेक्स्ट लेवल पे ले जाने की पूरी तैयारी में आ चुका है। लेकिन जब सुपर विलेन की बात आती है तो थैनोस का नाम सबसे पहले आता है। उसका जिएंट और डिस्ट्रक्टिव इमेज हमारे माइंड में पूरी तरह से घूमता रहता है। मार्वल के इन्फिनिटी वॉर और एंड गेम में थैनोस ने टोटल 38 सुपर हीरोज का आमना सामना किया था। वहीं डॉक्टर डूम का कैरेक्टर बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स है। एम्बिशन और अनप्रेडिक्टेबिलिटी, लव और ह्यूमैनिटी, रिस्पेक्ट और ऑनर, इन सब चीजों से विक्टर वॉन डूम का दूर दूर तक कोई नाता नहीं है। कॉमिक्स फैंटास्टिक फोर 1961 में अपने डेब्यू के बाद से डूम एमसीयू के बेस्ट सुपर विलेन के तौर पे गिना जाने लगा। जॉनथन हिकमैन और एसाड रिबिक के सीक्रेट वॉर्स में डूम, जिसे डिस्ट्रॉयर ऑफ द वर्ल्ड और गॉड ऑफ एम्पायर नाम दिया गया, जिसे साबित हुआ कि वह सिर्फ एक ब्रिलियंट माइंड नहीं, उससे भी कहीं ज्यादा है। थैनोस दो इंटरनल्स का एक इम्प्रॉबली डेविएंट चाइल्ड है। अपने ग्रैंडफादर यूरेनस की चीजों को छोड़कर थैनोस की स्ट्रेंथ और पावर्स मौजूदा इंटरनल से भी कहीं ज्यादा है। थैनोस ने अपनी साइंटिफिक स्किल्स के जरिए अपनी फ्लाइट फोर्स को खुद डेवलप किया है। थैनोस की उम्र हजारों साल है, उसी के साथ उसे वॉर का एक्सपीरियंस भी उससे कहीं ज्यादा है। डेथ ऑफ लाइफ और एंडिंग ऑफ पथ पे चलने से पहले अपने घर टाइटन का थैनोस एक महान वैज्ञानिक था। लेटवेरिया के सम्राट डॉक्टर विक्टर वॉन डूम एक ब्रिलियंट साइंटिस्ट होने के साथ साथ एक महान जादूगर भी है। डॉक्टर डूम एक सूट पहनता है जो आयरन मैन के जैसा तो नहीं है, मगर उसके जैसी कुछ अलग पावर्स के साथ उसे अलग बनाता है, जैसे host of capabilities, flight force, strength augmentation और एनर्जी प्रोटेक्शन जैसी पावर्स उस सूट में है। उसका आर्मर सूट भी एक मैन फ्रेम कंप्यूटर है, उसके साथ वो खुद एक डाटा सेंटर और कंप्यूटर बनाने में सक्षम है। डॉक्टर स्ट्रेंज के लेवल की मैजिक स्किल्स टोनी स्टार्क जैसा ब्रिलियंट माइंड डॉक्टर वॉन डूम को मार्वल के सबसे ग्रेटेस्ट विलेन में लाकर खड़ा करता है। मेरी नजर में थैनोस डॉक्टर डूम की तुलना में कहीं ज्यादा पावरफुल है। मार्वल के कॉमिक्स में थैनोस के ब्लैक बोल्ट से फेस ऑफ के दौरान ब्लैक बोल्ट की पावर को थैनोस अकेले झेल जाता है, जबकि मुझे नहीं लगता कि डॉक्टर डूम की फोर्स फील्ड भी थैनोस का कुछ बिगाड़ पाएगी। जहां तक इंटेलिजेंसी और साइंस की बात आती है तो ये एक बड़ा मैच हो सकता है। थैनोस बहुत समय तक जिया है, उसने सारी टेक्नोलॉजी को देखा है और उसे सीखा है। थैनोस के पास एक बहुत बड़ा जियंट स्पेसशिप है जो पूरी गैलेक्सी में कहीं भी उसे ट्रैवल कर सकता है। मैं डूम से कहीं ज्यादा थैनोस से डरूंगा। डूम बहुत सेल्फ इंटरेस्टेड पर्सन है, लेकिन वायलेंस के खिलाफ वो मनमाना नहीं करता। थैनोस बिना किसी शर्मिंदगी के किसी को भी मार सकता है। थैनोस को हत्याएं करने से प्लेजर मिलता है। डूम थोड़ा साइकोपैथ है, मगर टाइम टू टाइम वो इसकी परवाह भी करता हुआ दिखाई देता है, मगर थैनोस कंप्लीटली साइकोपैथ है। आई होप दोस्तों आपको इस वीडियो में थैनोस और डॉक्टर डूम की पावर्स का जवाब आपको मिला हो। दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो की जानकारी हमेशा आप पर पहुंचे। नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा Instagram और फेसबुक का लिंक है दोस्तों, प्लीज उसे फॉलो कर लीजिएगा। मिलूंगा आपको जल्द अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ द AK Show में। धन्यवाद।